भाईयों और बहनों हमारी यहां कहां जाता है एक पंथ दो काच लेकिन आज जो योजनाय बनाई जा रही है वहां तो एक पंथ अनेक काच उनसे अनेक लक्ष सित्थ हो रहे है जल जीवन मिशन के तहट घर घर पाईप से पानी पहुंचाने की वज़े से हमारी माताओ बहनों का जीवन आसान हो रहा है इसका एक बढ़ा लाप गरीब परिवारों के स्वास्त को भी हुआ है इससे गंदे पानी से होने वाली हैजा, टाइफ़र्ड, इंसेफिलिट अपरफिलाइटिस जैसी अनेग बिमारियों में भी कमी आ रही है यही नहीं इस योजना का लाप इंसानों के साथ साथ पशू धन को भी हो रहा है पशू को साथ पानी मिलता है तो वो भी स्वस्त रहते हैं पशू स्वस्त रहें और किसान को पशू पालक को परेशानी ना हो इस उद्देश को लेकर भी हम आगे बढ़ रहे हैं यहाँ यूपी में तो योगी जी की सरकार के प्रयासों से जिस प्रकार इंसेफलाइटिस के मामलों में कमी आई है उसकी चर्चा तो दूर दूर तक है एक्सपर्ट लोग भी इसकी चर्था करते हैं मासुम बच्चों का जीवन बचाने के लिए योगी जी और उनकी पूरी क्लिम को मैं मानता हूँ हर उत्तर प्रदेश वासी इतने आशिरवाद देता होगा इतना आशिरवाद देता होगा शायद जिसकी हम कलपना नहीं कर सकते हैं जब विद्यान चलके अजारों गावों में पाइप से पानी पहुचेगा तो इस से भी इस खेतर के मासुम बच्चों का स्वास सुद्रेगा उनका शारीक और मांचिक विकास और बहतर होगा इतना ही नहीं जब शुद्र पानी मिलता है तो पोशन के खिलाब जो हमारी लड़ाई है पोशन के लिए हम जो महनत कर रहे हैं उसके भी अच्छे फ़ल उसके कान मिल सकते हैं जसके लिए सुद्रेगा